स्वागत है दोस्तों आप सभी का Kirtiman Future Classes में। दोस्तों इस वीडियो में mahatam samapvartak निकालना सीखेंगे। आपको हम दो विधि से mahatam samapvartak निकालना सिखाएंगे एकदम आसानी से। पहली विधि है अभाज्य गुणनखंड विधि, दूसरी विधि है भाग विधि। तो बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले हम सीखते हैं अभाज्य गुणनखंड विधि से HCF यानी mahatam samapvartak कैसे निकालते हैं। जैसे क्वेश्चन है एक सौ अट्ठानवे और तीन सौ साठ का हमें mahatam samapvartak निकालना है। तो दोस्तों एक सौ अट्ठानवे है और तीन सौ साठ है। तो सबसे पहले हम अभाज्य गुणनखंड करने के लिए इस प्रकार लाइन खींचेंगे, ठीक है। इस प्रकार हम लाइन खींच लेंगे दोनों संख्याओं में। देखिए दोस्तों, अभाज्य गुणनखंड विधि से हम mahatam samapvartak निकालना सीख रहे हैं। तो उससे पहले हमें अभाज्य संख्या पता होना चाहिए। अभाज्य संख्या वह संख्या होती है जो एक एवं स्वयं के अतिरिक्त अन्य किसी भी संख्या से विभाजित ना हो। तो अभाज्य गुणनखंड करने का मतलब होता है कि केवल आप अभाज्य संख्याओं का प्रयोग करके ही गुणनखंड करेंगे। अभाज्य संख्या जैसे दो हो गया, तीन हो गया, पाँच हो गया, सात हो गया, डॉट डॉट डॉट, केवल आप इन्हीं संख्याओं का प्रयोग करके गुणनखंड करेंगे, ठीक है। अगर दोस्तों किसी भी संख्या का आप अभाज्य गुणनखंड कर रहे हैं, अगर इकाई का अंक, ठीक है, यह इकाई का अंक है, अगर इकाई का अंक जीरो हो, दो हो, चार हो, छः हो, आठ हो, तो सबसे पहले हम सबसे छोटी संख्या यानी दो से भाग करते हैं, ठीक है। तो दो से भाग करेंगे एक सौ अट्ठानवे में, ठीक है। दो से भाग करेंगे उन्नीस में तो दो नवा अट्ठारह हो जाएगा, ठीक है। एक बचेगा, उन्नीस है ना, एक बचेगा तो इसके आगे आ जाएगा अट्ठारह हो जाएगा, दो नवा अट्ठारह, ठीक है। देखिए अब दो से निन्यानवे में भाग नहीं जाएगा तो दो से बड़ी संख्या तीन से भाग करेंगे, ठीक है। गुणनखंड कर रहे हैं हम तो तीन से भाग करेंगे, तीन त्रिक्का नौ हो जाएगा, नौ में तीन से भाग करेंगे, तीन त्रिक्का नौ हो जाएगा, ठीक है। फिर देखिए तैंतीस है, तैंतीस में तीन से भाग जाएगा तो तीन से भाग ग्यारह बार जाएगा, ठीक है। ग्यारह है तो ग्यारह में केवल ग्यारह से भाग जाएगा तो एक बार भाग जाएगा। तो दोस्तों एक सौ अट्ठानवे का यह निकल कर आया अभाज्य गुणनखंड। इसी प्रकार हम तीन सौ साठ का करते हैं। इकाई का अंक जीरो है, जब भी इकाई का अंक जीरो दो चार छः आठ हो तो सबसे पहले दो से भाग करते हैं। दो से भाग करेंगे तीन सौ साठ में तो एक सौ अस्सी आ जाएगा। इकाई का अंक जीरो है तो फिर दो से भाग करेंगे तो नब्बे आ जाएगा। इकाई का अंक जीरो है तो फिर दो से भाग करेंगे तो पैंतालीस बार भाग जाएगा, ठीक है। पैंतालीस है तो पैंतालीस में हम तीन से भाग करेंगे तो चला जाएगा पंद्रह बार, पंद्रह तीन पैंतालीस होता है। देखिए पंद्रह है तो पंद्रह में हम फिर तीन से भाग करेंगे तो पाँच बार भाग जाएगा, ठीक है। देखिए पाँच है तो पाँच में केवल पाँच से भाग जाएगा तो एक बार भाग जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से एक सौ अट्ठानवे का अभाज्य गुणनखंड के आया, इस तरफ जो आएगा वही एक सौ अट्ठानवे का अभाज्य गुणनखंड होगा, यानी दो गुणे तीन गुणे तीन गुणे ग्यारह आया, ठीक है। और तीन सौ साठ का क्या आया अभाज्य गुणनखंड, तो तीन सौ साठ का अभाज्य गुणनखंड आया दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तीन गुणे पाँच, ठीक है। अगर आप अभाज्य गुणनखंड विधि से mahatam samapvartak निकाल रहे हैं, जो गुणनखंड दोनों में कॉमन हो, ठीक है, उसे लिख लेते हैं एक बार। देखिए दो इसमें भी मिल रहा है और इसमें भी दो मिल रहा है, तो यहाँ से एक दो ले लेंगे। देखिए दोस्तों यहाँ तीन है और यहाँ तीन है, ठीक है, तीन मिल रहा है तो हम तीन को भी ले लेंगे। जो दोनों में मिलेगा वही हम लेंगे, बाकी सबको हम छोड़ देंगे। दोनों में देखिए तीन मिल रहा है तो तीन को लिख देंगे गुणा करके। यहाँ भी तीन है और यहाँ भी तीन है, एक तीन और मिल रहा है तो इस तीन को भी हम ले लेंगे, ठीक है। जो दोनों में मिलेगा उसी संख्या को हम लेंगे, ठीक है। तो तीन मिल रहा है दोनों में, उसको ले लेंगे। देखिए यहाँ दो है, अब इसमें कहीं पर भी दो नहीं है, यहाँ दो है, इसमें कहीं पर दो नहीं है, ठीक है। यहाँ ग्यारह है, इसमें नहीं है, यहाँ पाँच है, यहाँ पाँच नहीं है। जो दोनों में मिलेगा केवल उन्हीं को हम ले लेंगे। तो इनका गुणा करेंगे तीन त्रिक्का नौ दूनी अट्ठारह, ठीक है। यहाँ से क्या आ गया, अट्ठारह आ गया। और दोस्तों यही क्या होगा, मासा होगा, यानी mahatam samapvartak होगा किसका, तो एक सौ अट्ठानवे और तीन सौ साठ का mahatam samapvartak अट्ठारह होगा। आप एकदम आसानी से समझ गए होंगे अभाज्य गुणनखंड विधि से। अब हम सीखते हैं भाग विधि से mahatam samapvartak कैसे निकालते हैं। दोस्तों एक सौ अट्ठानवे और तीन सौ साठ में सबसे बड़ी संख्या क्या है, तो आप कहेंगे सबसे बड़ी संख्या तीन सौ साठ है। तो दोस्तों सबसे बड़ी संख्या में छोटी संख्या से भाग करेंगे, तो छोटी संख्या क्या है, एक सौ अट्ठानवे है, ठीक है। भाग करेंगे कितनी बार भाग जाएगा, एक बार भाग जाएगा। अगर दो बार भाग लेकर जाएंगे तो लगभग चार सौ के करीब आएगा, यहाँ केवल तीन सौ साठ है। तो एक बार भाग लेकर जाएंगे तो एक सौ अट्ठानवे इक्यानवे एक सौ अट्ठानवे हो जाएगा, ठीक है। इसको हम घटाएंगे तो जीरो में से आठ घटेगा नहीं, एक उधार ले लेंगे, दस, दस में से आठ को घटाएंगे तो दो आएगा, यहाँ पाँच बचेगा, एक उधार दिया गया है इसलिए यहाँ पाँच बचेगा, तो एक उधार ले लेंगे, पंद्रह, पंद्रह में से नौ को घटाएंगे तो नौ छः पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। यहाँ क्या बचा, दो, दो में से एक गया एक। दोस्तों आप ऐसे तब तक करेंगे जब तक कि शेषफल जीरो ना आ जाए। देखिए दोस्तों यहाँ शेषफल क्या आया है, तो एक सौ बासठ आया है, ठीक है, जीरो नहीं आया। तो अब आप क्या करेंगे, इस शेषफल से भाग कर देंगे जिससे आपने पहली बार भाग दिया था। तो पहली बार आपने एक सौ अट्ठानवे से भाग दिया था, तो एक सौ अट्ठानवे को यहाँ लिख देंगे और इस शेषफल से भाग करेंगे। तो एक सौ बासठ से भाग करेंगे एक सौ अट्ठानवे में, तो एक बार भाग जाएगा, एक सौ बासठ हो जाएगा, ठीक है। तो आठ में से दो को घटाएंगे तो छः मिलेगा, तो दोस्तों हमें क्या मिलेगा, छत्तीस मिलेगा, ठीक है, छत्तीस हो जाएगा टोटल। देखिए शेषफल जीरो नहीं हुआ है, तो फिर दोस्तों आप क्या करेंगे, इस शेषफल से भाग कर देंगे जिससे आपने दूसरी बार भाग किया, ठीक है, यानी एक सौ बासठ में, ठीक है। तो हम भाग करते हैं, देखिए एक सौ बासठ को हम यहाँ लिख देंगे और भाग करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो छत्तीस से भाग करिए, कितनी बार भाग जाएगा, तो छत्तीस से भाग जाएगा लगभग चार बार, ठीक है। पाँच बार जाएगा तो ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो चार बार लेकर जाएंगे भाग, तो चार छंग चौबीस की चार हो जाएगा, हासिल दो होगा, चार तिहाई बारह, दो चौदह हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ से हम घटाएंगे, बारह में से चार को घटाएंगे तो आठ मिलेगा, ठीक है, आठ मिलेगा। यहाँ क्या बचेगा, पाँच, पाँच में से चार को घटाएंगे एक मिलेगा। देखिए दोस्तों शेषफल अब भी जीरो नहीं हुआ, शून्य नहीं हुआ है। तो दोस्तों इस शेषफल से भाग कर देंगे जिससे आपने तीसरी बार भाग दिया था, यानी इस छत्तीस को यहाँ लिख देंगे और अट्ठारह से भाग करेंगे तो अठारह से भाग करेंगे कितनी बार भाग जाएगा, दो बार भाग जाएगा, अठारह दूना छत्तीस, ठीक है दोस्तों। यहाँ से घटाएंगे, देखिए शेषफल जीरो आ गया ना, जिसके भाग देने से, ठीक है, जिसके भाग देने से शेषफल जीरो हो जाए, भाग में घटाया जाता है, जिसके भाग देने से शेषफल जीरो हो जाए। देखिए अठारह के भाग देने से शेषफल जीरो हो गया ना, अठारह दूना छत्तीस, अठारह के भाग देने से शेषफल जीरो हो गया है, जिसके भाग देने से शेषफल जीरो हो जाए वही क्या होगा, mahatam samapvartak होगा। तो एक सौ अट्ठानवे और, और तीन सौ साठ का mahatam samapvartak यानी HCF क्या आएगा, तो HCF अट्ठारह आएगा, ठीक है दोस्तों। जिसके भाग देने से शेषफल शून्य हो जाए, जीरो हो जाए, तो अट्ठारह के भाग देने से शेषफल क्या हुआ है, जीरो हुआ है। अट्ठारह दूना छत्तीस, छत्तीस में से छत्तीस को घटाएंगे तो जीरो मिल जाएगा। यानी दोस्तों एक सौ अट्ठानवे और तीन सौ साठ का mahatam samapvartak अट्ठारह होगा, जिसके भाग देने से शेषफल जीरो हो जाए वही क्या होगा, mahatam samapvartak होगा। दोस्तों आप कमेंट में बताइएगा क्या आपको अभाज्य गुणनखंड विधि अच्छा लगा या भाग विधि, आपको कौन सा बेटर लगा इसे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। एक क्वेश्चन आपके लिए है, उसे सॉल्व करके उसका उत्तर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। दोस्तों इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करिएगा। एक सौ बत्तीस और तीन सौ बारह का HCF यानी mahatam samapvartak क्या होगा, इसे निकालिएगा और कमेंट बॉक्स में उत्तर जरूर दीजिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर ज़रूर सेट करिएगा, जिससे आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।